अपनी अगली प्रतिज्ञा में, यानी कि नवी प्रतिज्ञा में, बाबा साहब ने हमें आदेश दिया है कि मैं सभी मनुष्य एक समान है इस विचार को मानूंगा। अगर आप देखें तो हम जितने भी लोग इस धरती पर हैं, पूरी मनुष्य जाति, उसमें सारी समानताएं हैं। हमारे पैदा होने का ढंग एक है, हम हंसते हैं, रोते हैं, तो जो भावनाएं एक भारतीय की हैं, जो भावनाएं एक अमेरिकन की हैं, एक ब्रिटिश वासी की हैं, स्पेन वासी की हैं, फ्रांस वासी की हैं, जो एक महाद्वीप के लोगों की हैं, वही दूसरे महाद्वीप के लोगों की हैं। तो इंसान के रूप में अगर हम देखें, मनुष्य के रूप में अगर हम देखें, तो हम सब एक समान हैं। इस दुनिया में अगर हम देखें तो आग से अगर मुझे दर्द होता है या सर्दी के समय में मुझे सुख मिलता है, तो ऐसा ही सुख दूसरे को भी मिलता है। वो किसी देश का हो, किसी संप्रदाय का हो, किसी शहर का हो, किसी गांव का हो, किसी जाति का हो, किसी धर्म का हो, सबका सब पर एक ही जैसा उसका प्रभाव पड़ता है। अगर धूप निकलती है तो मुझे वही सुख देती है सर्दियों में, और गर्मियों में उसी तरह से मुझे उससे कष्ट होता है। अगर हवा चलती है तो हवा मुझे उसी तरह से सुख देती है जैसे दूसरे को। ऑक्सीजन जो मुझे जरूरी है वही दूसरे को भी जरूरी है। इसीलिए दुनिया में जो भी कुछ है, हर मनुष्य पर उस चीज का एक जैसा प्रभाव पड़ता है। इसीलिए मनुष्य मनुष्य समान है। और बाबा साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि मैं ऐसा जो भी कुछ करूंगा, मनुष्य एक समान है, इस बात में विश्वास रखूंगा और इसके विरुद्ध कोई भी बात होगी मैं उसे स्वीकार नहीं करूंगा। तो हम सब मनुष्य एक समान है, इसके लिए हमें काम करना चाहिए। लेकिन अगर आप देखें तो ये मनुवाद, ये ब्राह्मणवाद, ये जितने भी संप्रदाय हैं, ये सब मनुष्य में मनुष्य में भेद करते हैं। ये मनुष्य को एक नहीं मानते। ये कहते हैं जो मेरी पद्धति है उस हिसाब से चलने वाला मनुष्य एक है और दूसरा नहीं। और अगर हम देखें तो ब्राह्मणवाद ने तो इस सारे उसमें सारी सीमाएं तोड़ दी हैं। अरे मनुष्य एक होते हुए भी भेदभाव, वर्ण व्यवस्था बना के, जाति व्यवस्था बना के मनुष्य मनुष्य में इतने गहरे भेद कर दिए, इतनी बड़ी खाई पैदा कर दी जो आज तक पाटी नहीं जा पा रही है।
जब सारे मनुष्य एक ही तरीके से पैदा होते हैं, जब मनुष्य सब मरते हैं एक ही तरह से है, जब जीवन हमारा जीते हैं उस सारे में भी हमारी जितनी भी भावना है, मनुष्य की जितनी भी भावना है एक ही तरह की होती है, तो भेद कहां से हुआ, अलग कहां से हुए? हम सब एक ही तो हैं। इसी मनुष्यता को, इसी समानता को हम लोग स्थापित करें, इसी समानता को हम बढ़ाएं, मनुष्य की एकता को हम बढ़ाएं। और केवल मनुष्य नहीं, अगर हम देखें तो बाबा साहब ने तो जिस धर्म को अपनाया वो भगवान बुद्ध का धर्म, उसमें तो मनुष्य से भी आगे चलकर प्राणी मात्र के लिए कि इस ब्रह्मांड में, इस पृथ्वी पर जो भी प्राणी हैं वो सब एक हैं, समान हैं, सबके साथ एक ही जैसा व्यवहार होना चाहिए, वहां तक की बात की। तो मनुष्य मनुष्य एक हैं और इस एकता को, इस समानता को बढ़ाया जा सके, इसीलिए बाबा साहब ने ये बात कही। लेकिन जैसा मैंने अभी कहा कि ब्राह्मणवाद ने तो इतना फर्क कर दिया, मनुष्य एक है लेकिन उस पर इतने प्रतिबंध लगा दिए और एक ऐसी व्यवस्था बना दी जिसे हम वर्णवाद कहते हैं। आज कहते जरूर हैं कि वर्ण व्यवस्था खत्म हो गई है, लेकिन आप देख लीजिए जो हिंदुओं के सबसे बड़े नेता हैं गांधी, गांधी भी वर्ण व्यवस्था को मानते थे। आज जितने भी ब्राह्मणवाद के लोग हैं वो सारे वर्ण व्यवस्था को मानते हैं और वर्ण व्यवस्था कायम है। शायद इसीलिए बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने वर्णों, इन तीन जो वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, इनके लिए सवर्ण शब्द का इस्तेमाल किया है। सवर्ण यानी कि वो आज भी वर्ण व्यवस्था को मानते हैं। तो जो वर्ण व्यवस्था को मानता है, जो जाति व्यवस्था को मानता है, वो मनुष्य मनुष्य में फर्क करेगा ही, क्योंकि वर्ण व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है जिसे हम कह सकते हैं कि चार मंजिला मकान है, जिस ऊपर के मकान में ब्राह्मण, उससे नीचे के मकान मंजिल में सबसे ऊपर की मंजिल पर ब्राह्मण रह रहा, सब उसके नीचे की मंजिल पर क्षत्रिय, और उसके नीचे की मंजिल पर वैश्य, और उसके नीचे की मंजिल पर यानी सबसे निचली मंजिल पर शूद्र रह रहा। यानी यही दबा कुचला, शोषित, पीड़ित, अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग जिसको कहते हैं, ये पूरा का पूरा शूद्र समाज ही तो है। ये पूरा का पूरा समाज सबसे निचली मंजिल पर रहता है। और ये मंजिल, ये मकान ऐसा है जिसमें कोई सीढ़ियां नहीं है, यानी कि जो जिस स्तर पर बैठा है वो वहीं बैठा है, वो ऊपर नीचे आ जा नहीं सकता। तो उन सारी सीढ़ियों को हटा दिया गया। असमानता का, मनुष्य मनुष्य में भेद का ऐसा उदाहरण आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो बाबा साहब ने कहा कि मनुष्य मनुष्य एक है, मैं इस सिद्धांत को मानता हूं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।